हेलो दोस्तों, आप सबका हमारे YouTube channel steno pool में स्वागत है। और दोस्तों, डेली डिक्टेशंस के लिए और आपके डाउट्स के सॉल्यूशन के लिए इस चैनल को subscribe करें और इस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको चैनल्स से जुड़ी सभी अपडेट्स रेगुलरली सबसे पहले मिल सकें। आज का टॉपिक है हाइफनेटेड वर्ड्स। जो हमने पहले हाइफनेटेड वर्ड्स की वीडियो डाली थी तो उसके रिगार्डिंग कुछ कमेंट्स और मैसेजेस भी आए थे कि सर इनकी Outline हमें प्रोवाइड कराइए। तो उन हाइफनेटेड वर्ड्स की Outline आज हम आपके सामने लेके आए हैं। तो आइए देखते हैं। पहला वर्ड है वाटर प्रूफ। वाटर प्रूफ के लिए हम फर्स्ट प्लेस पे W लिखेंगे, उसमें TR और प्रूफ के लिए उसी में ही PR और F का हुक लगा देंगे, ये हो जाएगा वाटर प्रूफ। या फिर फर्स्ट प्लेस पे ही W की डबलिंग कर देंगे, क्योंकि वाटर आ रहा है इसमें तो टर की वजह से W की डबलिंग कर देंगे, ये हो जाएगा वाटर। और प्रूफ के लिए उसी में ही PR और F का हुक लगा देंगे, फर्स्ट प्लेस पे लिखेंगे इसे, ये हो जाएगा water proof. Long establish, long establish को हम सेकंड प्लेस पे लिखेंगे, अपवर्ड L और NG, ये हो जाएगा लॉन्ग। एस्टेब्लिश को हम डिसजॉइन करके लिखेंगे S और B, ये हो जाएगा सेकंड प्लेस पे long establish. Under employment, under employment जैसे अंडर लिखते हैं सेकंड प्लेस पे, N की हाल्विंग करके उसे डार्क कर देते हैं, ये हो जाता है अंडर। और एम्प्लॉयमेंट के लिए हम उसके नीचे M को डिसजॉइन कर देंगे, ये हो जाएगा under employment. Go by, go by first place पे लिखेंगे। गो बाय में सबसे पहले G और B, G और B, और बाय के लिए B में हम I का वाउल लगा देंगे, बाय, ये हो जाएगा go by. Income tax, income tax लिखने के भी दो तरीके हैं। सेकंड प्लेस पे लिखेंगे इसे, फर्स्ट प्लेस पे N लिख के उसमें TS, T और S का सर्कल काट देंगे, इसे सेकंड प्लेस पे लिखेंगे। या फिर N, I N, T और KS first place पे लिखेंगे इसे, फर्स्ट प्लेस पे। जैसा कि फिर से बता दूं, N में T और S काट देंगे, या फिर N में T K S tax के लिए, दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं।
Well being, well being second place पे लिखेंगे, एल डब्ल्यू एल, जैसे वेल लिखते हैं वेल, उसी में ही बी और इंग, इंग लगा देंगे ING वाला, ये हो जाएगा वेल बीइंग। या फिर सेकंड प्लेस पे ही वेल लिख के उसमें बीइंग को कट करके लिख देंगे, ये हो जाएगा well being. Large scale, large scale first place पे जे लिखेंगे, ये हो जाएगा लार्ज स्केल के लिए उसमें एस का सर्कल, के और डाउनवर्ड एल, ये हो जाएगा लार्ज स्केल, फर्स्ट प्लेस पे लिखेंगे। कंट्री मेड, कंट्री मेड के लिए के एन की के की डबलिंग करेंगे, उसमें एन का हुक, ये हो जाएगा कंट्री। और मेड के लिए उसी में ही एम ऐड कर देंगे, याद रखिएगा यहाँ पे एम की हाल्विंग होगी मेड की वजह से। या फिर जैसे हम नॉर्मली कंट्री लिखते हैं सेकंड प्लेस पे के, उसमें एन का हुक और अपवर्ड are, ये लिख देंगे कंट्री, और मेड अलग से उसमें डिसजॉइन करके एम सेकंड प्लेस पे हाल्विंग करेंगे और ए का डॉट लगा देंगे, या फिर ऐसे लिख सकते हैं country made. Outdated, outdated, out के लिए टी थ्रू the line, क्योंकि आउट, आउ का वाउल लग रहा है, आउ का वाउल थर्ड प्लेस पे लगता है, तो ये हो गया आउट। और डेटेड, डेट सेकंड प्लेस पे डी, डेट डे, और टिड के लिए टिड, टिड उसके साथ डिसजॉइन करके लिख देंगे, ये हो जाएगा outdated. Time limit, time limit first place पे लिखेंगे हम, टाइम लिख के उसी में ही लिमिट के लिए एम की हाल्विंग करके ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा time limit. Capital at charge, capital at charge लिखने के भी दो तरीके हैं। जैसा हम फर्स्ट प्लेस पे कैपिटल लिखते हैं, के पी की हाल्विंग और अपवर्ड एल, ये हो जाता है कैपिटल। और एट चार्ज, एट चार्ज के लिए फर्स्ट प्लेस पे टी लिखेंगे एट, और चार्ज के लिए उसी में ही चे को काट देंगे, ये हो जाएगा कैपिटल एट चार्ज। या फिर फर्स्ट प्लेस पे ही कैपिटल के लिए के लिख के चार्ज के लिए उसी में ही चे काट देंगे, ये हो जाएगा capital at charge. Sub caste, sub caste second place पे लिखेंगे, सब के लिए एस और बी, एस का सर्कल और बी, ये हो गया सब, और कास्ट उसी में ही ऐड कर देंगे, के और एस टी का लूप, ये हो गया sub caste.
Small scale, small scale को हम सेकंड प्लेस पे लिखेंगे। इसके लिए जैसे सम लिखते हैं, सम लिख के और उसी में ही एस का सर्कल, के और डाउनवर्ड एल उसमें ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा स्मॉल स्केल। सेकंड प्लेस पे लिखेंगे इसे। नो how, no how जैसे हम नाउ लिखते हैं, now second place पे, वैसे ही नाउ लिखेंगे और उसमें एन के नीचे ओ का डैश लगा देंगे, ये हो जाएगा no how. Over burdened, over burdened के लिए फर्स्ट प्लेस पे ओवर लिख के उसी में ही बी आर और डर्न DENED आ रहा है, उसके लिए डी की हाल्विंग करके उसमें एन का हुक लगा देंगे, ये हो जाएगा over burdened. Vis a vis, vis a vis के लिए through the line V S का सर्कल, ये हो गया विस, और उसी सर्कल से फिर से नीचे की ओर वी लिखते हुए फिर से उसमें एस का सर्कल लगा देंगे, ये हो जाएगा vis a vis. Medium term, medium term को हम सेकंड प्लेस पे लिखेंगे। मीडियम के लिए पहला एम स्मॉल रहेगा, फिर नॉर्मल एम, ये हो जाएगा मीडियम, और टर्म के लिए उसी में टी आर और एम ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा मीडियम टर्म। सेकंड प्लेस पे लिखेंगे हम मीडियम टर्म को। Viva voce, viva voce first place पे लिखेंगे, वाइवा आई आ रहा है क्योंकि, तो वाइवा फर्स्ट प्लेस पे वी लिख के वॉइस के लिए उसी में ही वी और एस का सर्कल लिखते हुए काट देंगे, ये हो जाएगा वाइवा वॉइस। वाइवा वॉइस के लिए फर्स्ट प्लेस पे वी लिख के उसी में ही वी और एस, वी और एस, एस के लिए एस का सर्कल लगा के वो काट देंगे वी में, ये हो जाएगा viva voce. Vice chairman, vice chairman first place पे लिखेंगे, वाइस लिखते हैं वी और एस का सर्कल, ये हो गया वाइस, और चेयरमैन के लिए उसी में ही डाउनवर्ड चे और एम एन, एम में एन का हुक लगा देंगे, ये हो जाएगा vice chairman. Day to day, day to day second place पे डे के लिए डी लिखेंगे, टी के लिए उसी में ही डैश लगा के फिर डाउनवर्ड डी, ये हो जाएगा डे टू डे। जो डैश है वो टू के लिए है, डे टू, तो ये हो जाएगा day to day.
Stock piling, stock piling first place पे लिखेंगे। स्टॉक में, स्टॉक के लिए हम ST का लूप लगाते हुए K लिखेंगे, ये हो जाएगा स्टॉक। और पाइलिंग के लिए उसी में ही P, L और ING ये उसमें कट कर देंगे, ये हो जाएगा स्टॉक पाइलिंग। स्टॉक में कट करेंगे, ये जो हमने P, L और ING लिखा है इसको स्टॉक में कट कर देंगे, ये हो जाएगा stock piling. Country woman, country woman, जैसे कंट्री वुमन के लिए मैंने पहले बताया था, K की डबलिंग करके उसमें N का हुक लगा देंगे, ये हो जाएगा कंट्री वुमन के लिए उसी में ही W, M और N, ये हो जाएगा कंट्री वुमन, ऐड कर देंगे ये। सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए हम जैसे कॉन्फिडेंस लिखते हैं F D N की साइड से S का सर्कल, ये हो गया फिर कॉन्फिडेंस। और सेल्फ के लिए हम उसके ऊपर एक डॉट सर्कल, छोटा सर्कल जो सेल्फ के लिए लिखते हैं, जो भी सेल्फ, क्योंकि इसमें जो कन आता है, क्योंकि कन के लिए हम उसके वर्ड के ऊपर कन के लिए डॉट लगाते हैं और सेल्फ के लिए जो सर्कल लगाते हैं, तो जो उसके ऊपर सर्कल लगाएंगे वर्ड के ऊपर, उसी में ही कन का आवाज़ भी आता है, क्योंकि वो फिर अगर मान लो डॉट भी लिखेंगे सर्कल भी लिखेंगे तो इससे अच्छा हम डॉट ने लगा के वो सर्कल लिख देते हैं सेल्फ का, तो ये हो जाता है self confidence. Ex deputy chairman, ex के लिए हम फर्स्ट प्लेस पे के और एस का सर्कल, ये हो जाएगा एक्स। डेप्यूटी के लिए उसी में ही डी डी काटते हुए उसी में ही फिर हम चेयरमैन ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा ex deputy chairman. Short term, short term लिखने के दो तरीके हैं। जैसे हम फर्स्ट प्लेस पे शॉर्ट लिखते हैं, शॉर्ट SH की हाल्विंग करके उसमें आर का हुक, ये हो जाता है शॉर्ट। और टर्म, टर्म के लिए उसी में ही एम ऐड कर देंगे, एम, ये हो जाएगा शॉर्ट टर्म। या फिर फर्स्ट प्लेस पे जैसा हमने शॉर्ट टर्म अभी बताया, इसमें शॉर्ट लिखा है, वैसे ही SH की हाल्विंग करके उसमें आर का हुक, ये हो जाएगा शॉर्ट। और टर्म के लिए उसी में ही टी, आर और एम ये ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा short term. Post graduate, post graduate second place पे लिखेंगे पी एस टी का लूप, ये हो गया पोस्ट। और ग्रेजुएट के लिए उसी में जी, टी और यू, ये हो गया ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट। तो post graduate P S T का लूप, जी डाउनवर्ड टी और यू, ये हो गया post graduate.
Pre independence, pre independence, pre E आ रहा है तो PR को थ्रू the line लिखेंगे, ये हो जाएगा प्री। और इंडिपेंडेंस के लिए हम उसके नीचे एन की हाल्विंग करके फिर पी की हाल्विंग और एस का सर्कल, एन की तरफ से एस का सर्कल, ये हो जाएगा, ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा प्री इंडिपेंडेंस। एक बार फिर से देखते हैं, PR through the line, ये हो जाएगा प्री, और इंडिपेंडेंस के लिए उसमें नीचे एन को डिसजॉइन करके लिखेंगे, एन की हाल्विंग करके, और उसी में ही नीचे फिर पी की हाल्विंग करके एन के हुक की तरफ से, जिधर से एन का हुक घूमता है उधर से एस का सर्कल लगा देंगे, ये हो जाएगा pre independence. Far reading, far reading जैसे हम फार लिखते हैं FR through the line, ये हो जाएगा फार, और रीडिंग के लिए उसी में ही अपवर्ड are को काटते हुए डाउनवर्ड डी और ING, ये उसी में ही काट देंगे, ये हो जाएगा far reading. Non plan, non plan लिखने के दो तरीके हैं यहाँ पे। जैसा कि हम सेकंड प्लेस पे नॉन लिखते हैं, एन लिख के उसमें एन का हुक, ये हो गया नॉन, और प्लान उसी के साथ अलग से लिखेंगे PL और एन, ये हो जाएगा नॉन प्लान। या फिर जैसे कि एक और आपके सामने लिखा है Outline, एन और एन, दो बार एन लिख के उसी में ही PL और एन, प्लान के लिए PL और एन उसमें ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा non plan. Sub section, sub section के लिए जैसा कि हम सेकंड प्लेस पे सब लिखते हैं वैसे ही सब लिखेंगे, एस का सर्कल और बी, ये हो जाएगा सब, और सेक्शन के लिए उसी में ही एन की तरफ से एस, एस का सर्कल घुमाते हुए के और उसमें शन का हुक लगा देंगे, ये हो जाएगा sub section. Two fold, two fold लिखने के दो तरीके हैं। जैसा कि टू के लिए हमारे पास ग्रामोलोग होता है, तो सेकंड प्लेस पे टी लिखेंगे, टू के लिए ग्रामोलोग लिखा, और फोल्ड के लिए डाउनवर्ड एल की हाल्विंग कर देंगे, क्योंकि उसमें डी आ रहा है ना, एल डी फोल्ड ओल्ड, तो वही टू का ग्रामोलोग लगा के सेकंड प्लेस पे उसमें डाउनवर्ड एल की हाल्विंग कर देंगे, ये हो जाएगा टू फोल्ड। या फिर सेकंड प्लेस पे ही टू अलग से लिख के एफ लिख के अलग से और डाउनवर्ड एल की हाल्विंग कर देंगे, ये भी हो जाएगा two fold. I wash, I wash के लिए जैसा आई पता है कि फर्स्ट प्लेस पर वाउल है तो फर्स्ट प्लेस पे आई लिखेंगे और उसी में ही वॉश के लिए SH add कर देंगे, ये हो जाएगा आई वॉश, फर्स्ट प्लेस पे लिखेंगे।
Long term, long term second place पे लिखेंगे। लॉन्ग टर्म के लिए है अपवर्ड एल, उसमें NG, ये हो गया लॉन्ग, और टर्म के लिए उसी में TR और M, TR और M add कर देंगे, ये हो जाएगा long term. Recase, recase second place पे लिखेंगे हम अपवर्ड are, ये हो जाएगा री, और केस के लिए हम उसमें के और एस का सर्कल उसके मिडिल से, याद रखिएगा उसके मिडिल से डिसजॉइन करके उसी के साथ में लिख देंगे, ये हो जाएगा री केस। एक बार फिर से देखते हैं री केस को। सेकंड प्लेस पे अपवर्ड are लिखते हुए केस को आर के मिडिल से, के और एस के सर्कल को आर के मिडिल से डिसजॉइन करते हुए लिखेंगे, ये हो जाएगा re case. Well known, well known, well के लिए सेकंड प्लेस पे वेल लिखेंगे, डब्ल्यू और एल, ये हो जाएगा वेल, और नॉन के लिए उसी में ही एन और फिर से उसी में ही एन का हुक, याद रखिएगा वेल के लिए W L upward L, W और अपवर्ड एल वेल, नॉन के लिए उसी में ही एन ऐड करते हुए दोबारा से उसमें नॉन, दोबारा से एन के लिए एन का हुक लगा देंगे। सेकंड प्लेस पे लिखेंगे इसे, ये हो जाएगा well known. Medium scale, medium scale second place पे लिखेंगे, मीडियम मी डी, तो एम के बाद डी आ रहा है, एम के बाद डी आ रहा है तो सेकंड प्लेस पे एम की हाल्विंग कर देंगे, ये हो जाएगा मीडियम, और उसी में ही दोबारा से एम आ रहा है मीडियम में तो उसमें एम ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा मीडियम। स्केल के लिए उसी में ही एस का सर्कल, के और डाउनवर्ड एल लिखेंगे, ये हो जाएगा मीडियम स्केल। सेकंड प्लेस पे लिखेंगे हम मीडियम स्केल को। फॉरेन मेड, जैसा कि हम सेकंड प्लेस पे फॉरेन लिखते हैं, एफ अपवर्ड are और उसमें एन का हुक, ये होता है फॉरेन। मेड के लिए हम उसी में ही एम की हाल्विंग करके, एम की हाल्विंग करके ऐड कर देंगे मेड के लिए, ये हो जाएगा फॉरेन मेड। सेकंड प्लेस पे एफ अपवर्ड are N का हुक और उसी में ही मेड के लिए हम एम की हाल्विंग करके ज्वाइन कर देंगे, ये हो जाएगा foreign made. Up to date, up to date लिखने के दो तरीके हैं, जैसा कि अप टू अप टू जैसे ही बोलते हैं, अप टू का क्या मतलब होता है? अप टू का मतलब होता है कि एक लिमिट दे दी गई है कि अप टू। तो मान लो यहाँ पे अब हमारी जो लाइन लिखी गई है ये हमारी एक लिमिट है, तो इसके नीचे हम जैसे टू लिखते हैं, टू, वो टू लिख के उसी में ही डेट, डेट की वजह से डी की हाल्विंग कर देंगे, तो ये हो जाएगा अप टू डेट। तो अप टू कैसे बताया मैंने, जो ये लाइन है, लाइन हमारी जैसे कि लिमिट हो गई, तो अप टू होता है कि एक लिमिट तक के लिए, तो उसके लिए लाइन के नीचे टी लिख देंगे, ये हो जाएगा टू, और डेट के लिए डी की हाल्विंग कर देंगे, ये हो जाएगा अप टू डेट। या फिर जैसा कि आपका ग्रामोलोग था, सेकंड प्लेस पे हम अप लिखते हैं पी और उसमें अ का डैश लगाएंगे, ये अप, फिर टू, टू का ग्रामोलोग टू और डेट, डी और टी, सेकंड प्लेस पे डी लिख के नीचे उसमें टी ऐड कर देंगे, और सेकंड प्लेस पे डी में सेकंड प्लेस पे ए का वॉवल लगा देंगे, वॉवल के लिए डॉट, तो अप टू डेट ये हो जाएगा अप टू डेट। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की आउटलाइंस की क्लास हाइफनेटेड वर्ड्स की। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी, जल्दी से जल्दी आप इसे कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट करिए, और आपको जो भी क्वेश्चन वगैरह पूछने हैं आप कमेंट बॉक्स में भी वो आप डाल सकते हैं। और जल्दी से जल्दी इस वीडियो को आगे शेयर कीजिए और लाइक भी बढ़ाइए। शेयर करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा तो मेरे का भी थोड़ा मोरल बढ़ेगा, क्योंकि मैं काफ़ी पिछले वीडियोस देखी हैं बहुत सी कि जिसमें कि काफ़ी ना ही शेयर बढ़े हैं ना कि व्यूज़ भी नहीं आए हैं इतने, तो फिर इतना वो होता नहीं है कि सर व्यूज़ भी नहीं आ रहे हैं, फिर मैं आपके लिए वीडियो भी बनाऊँ फिर वो अपलोड भी करूँ। तो कोशिश कीजिए कि जल्दी से जल्दी आप इस वीडियो को आगे शेयर भी करें, और अगर आपको कोई क्वेरीज वगैरह हो आउटलाइंस वगैरह से रिलेटेड तो आप जल्दी से जल्दी उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर दीजिए। धन्यवाद।